राम एक रिक्शा ड्राइवर है। वो सवारियों को दिन भर एक जगह से दूसरी जगह छोड़ के आता था। कभी कभार तो उसे सारा दिन सवारियां मिलती रहती और उसका काम चलता रहता, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता कि उसे दिन भर कोई सवारी ना मिलती और रोज़ शाम आठ बजे उसको रिक्शा लौटाना पड़ता था, क्योंकि उसका रिक्शा किराए पर था।
लाओ रिक्शे के चार सौ रुपए।
आज तो मैं बड़ी मुश्किल से चार सौ रुपये कमा पाया हूँ।
तुम्हें पता है ना, ऑटो के दिन भर का किराया है चार सौ रुपए। अगर तुम्हें कोई फायदा नहीं होता तो ना लो, क्यों लेते हो रोज मुझसे?
सेठ साहब, आप तो नाराज़ ही हो गए। नाराज़ मत हो, ये ले पैसे लिए आप अपने।
उसका आधे से ज़्यादा हिस्सा तो किराए में ही चला जाता था और बचे हुए पैसे लेकर वो अपने घर लौट आता था।
ये लो सोनी, आज की कमाई।
इसमें से दो सौ रुपये तो घर के किराए का ही चला जाएगा, बाकी दो सौ का मैं क्या क्या करूंगी?
अब मैं भी क्या करूं, पूरे दिन भर मेहनत करके मैं सिर्फ आठ सौ रुपये ही कमा पाया हूँ। चार सौ रुपये ऑटो का किराया, दो सौ रुपये घर का किराया और बाकी दो सौ रुपये मैंने तुम्हें दे दिए।
आखिर ऐसा कब तक चलेगा? कब तक हम यूं जिंदगी गुजारेंगे?
अब्बा जी, आप दादा जान का पुराना रिक्शा क्यों नहीं चला लेते?
बेटा, अब वो चलने की हालत में नहीं है। उसकी सिर्फ बॉडी अच्छी है, लेकिन उसका इंजन तो ख़राब हो चुका है। अब तो वो बिल्कुल बेकार है, वो किसी काम का नहीं है।
राम और सोनी बहुत परेशान थे, लेकिन उसका बेटा सोच में पड़ गया कि वो पुराना रिक्शा किस काम आएगा। फिर उनका बेटा शाम वहाँ गया जहाँ पर उनका पुराना रिक्शा खड़ा था। उसका ध्यान वहाँ पड़े एक कंटेनर पर गया। ये तो किसी ट्रेन का कंटेनर लग रहा है, लेकिन ये तो आधा ही है। शाम उस कंटेनर के अंदर चला गया। वो कंटेनर काफ़ी बड़ा था। ये कंटेनर तो मेरे घर के जितना बड़ा है, मैं इसमें सो भी सकता हूँ, बल्कि मैं क्या, मेरा पूरा ख़ानदान ही इसमें रह सकता है। अगर हमने इस कंटेनर को अपने पुराने रिक्शे पर रख दिया तो हम सब इसी में रह सकते हैं और घर का किराया भी बच जाएगा। वाओ, ये तो बहुत अच्छा आइडिया हो गया फिर तो। वो दौड़ता हुआ घर आया और उसने अपना सारा आइडिया अपने अम्मी अब्बू को बताया।
तरकीब सुनने में तो अच्छी लग रही है, लेकिन क्या हम ये कर पाएंगे?
हाँ अब्बा, हम कर लेंगे। आप ऐसा करें, आप अपने वेल्डर दोस्त को बुला लें, हम सब मिलकर इसका घर बनाएंगे। घर का किराया भी बच जाएगा और हमारा खुद का घर भी होगा। तरकीब सुनने में तो कुछ अजीब सी लग रही थी, लेकिन उसको पता था कि उसका बेटा बहुत होशियार है। उसने सोचा कि अगर एक बार ये कोशिश करके देख लूं तो उसमें हर्ज ही क्या है। राम अपने वेल्डर दोस्त को ऑटो रिक्शा के पास ले आया और उसने अपने बेटे की सारी तरकीब अपने दोस्त को बताई।
वैसे ये आपके पुराने रिक्शे की बॉडी बहुत मजबूत है।
और ये कंटेनर भी बहुत मजबूत है, हम इस पे कल ही घर बनाना स्टार्ट कर देंगे।
राम और उसका बेटा श्याम ये सुनकर बहुत खुश हुए। अगले दिन वो दोबारा उसी जगह पहुंचे और काम शुरू किया। शाम तक आधा काम हो गया था।
कल दरवाजे और खिड़कियां लगाकर पेंट कर देंगे।
अगली सुबह फिर काम शुरू हुआ और दरवाजे और खिड़कियां लग गईं। शाम तक उनका ऑटो रिक्शा घर तैयार हो गया।
ये हुई ना बात, ये है अब हमारा अपना घर।
अब किराए के पैसे खर्च नहीं होंगे अब्बा।
हाँ ना, अब होगी बचत ही बचत।
अगले दिन राम और उसका ख़ानदान ऑटो रिक्शा घर में शिफ्ट हो गया। सब लोग बहुत खुश थे। फिर राम खुशी खुशी काम पर गया। रोज़ की तरह उसने कई सवारियों को इधर से उधर छोड़ा, लेकिन आज वो बहुत ज़्यादा खुश था। शाम को उसने खुशी खुशी सेठ का किराया अदा किया।
क्या बात है, आज तो बहुत खुश दिखाई दे रहे हो। लगता है आज कमाई बहुत अच्छी हुई है।
नहीं, कमाई तो उतनी ही हुई है, लेकिन आज से बचत बहुत ज़्यादा होगी क्योंकि मैंने अपना घर बना लिया है। राम खुशी खुशी घर चल पड़ा। जब वो घर पहुंचा तो उसने देखा उसके घर के बाहर कुछ सहाफ़ी मौजूद थे। ये सब मेरे अब्बा ने किया है, ये उन्होंने बहुत मेहनत से बनाया है। इतनी देर में उसका बाप भी वहाँ पहुँच गया। उन्होंने राम से ढेर सारे सवालात किए।
आप हमें बता सकते हैं कि आपने इतना मुनफरिद घर क्यों बनाया?
क्योंकि हमारे पास कोई घर नहीं था, हम किराए पे रहते थे, इसलिए मेरे बेटे ने ये आइडिया दिया और हमने ये घर बना लिया।
क्या ये घर अंदर से भी घर की तरह ही है? बिल्कुल।
जी हाँ, ये अंदर से भी बिल्कुल घर की तरह ही है। इसमें हम सो भी सकते हैं, खा भी सकते हैं, पी भी सकते हैं। इसमें बावर्ची खाना भी मौजूद है।
वो सहाफ़ी उससे बहुत से सवालात कर रहे थे और वो सबके जवाब दे रहा था। अगले दिन सारे न्यूज़ चैनल पर राम और उसका रिक्शा घर छाया हुआ था। राम का ये वीडियो एक बड़ी कंपनी के सीईओ ने देख लिया।
इसने तो कमाल कर दिखाया है, ये तो इनाम का हकदार बनता है वैसे, क्योंकि इसने अपनी परेशानियों का हल खुद तलाश किया है, वो भी अलग तरीके से।
उस सीईओ ने राम के नाम दस हज़ार डॉलर का चेक लिख दिया। कंपनी का एक नुमाइंदा राम को चेक देने आया।
हमारी कंपनी के सीईओ को आपकी ये तरकीब बहुत अच्छी लगी, उन्होंने आपके काम को बहुत सराहा, तो इसलिए उन्होंने आपके नाम ये चेक दिया है।
दस हज़ार डॉलर का चेक देखकर राम का सारा ख़ानदान हक्का बक्का रह गया। उन पैसों से राम ने एक नया ऑटो रिक्शा खरीदा।
अब उसकी सारी कमाई बच रही थी।
सोनी, अब हमारी महीने की तनख्वाह बीस हज़ार हो गई है।
क्या अब हम अपना घर खरीद सकते हैं?
हाँ, अब हम अपना घर भी लेंगे और अपने बेटे को बहुत अच्छे स्कूल में दाखिल करवाएंगे।
अरे वाह वाह अब्बा, ये तो बहुत अच्छा हो गया।
हाँ बिल्कुल, ये सब मेरे बेटे की तरकीब की वजह से हुआ है। मुझे पता है मेरा बेटा बहुत ज़हीन है।
और हम सब की मेहनत की वजह से हुआ है अब्बा जी। कुछ महीनों बाद राम ने अपना घर खरीद लिया, लेकिन वो अपने रिक्शे वाले घर से बहुत मोहब्बत करता था। ये सब उन सब की मेहनत और अच्छी तरकीब की वजह से हुआ था। उनके बेटे की एक छोटी सी तरकीब ने उनकी किस्मत बदल दी।